अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. दोस्तों, इस वीडियो में कतर के बारे में कुछ लेटेस्ट अपडेट आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। आज का जो पहला अपडेट है वो है सिविल डिफेंस की तरफ से। सिविल डिफेंस की तरफ से कहा गया है कि एयरपोर्ट रोड पर एक गाड़ी में लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया है, जिसमें किसी तरह का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। आज का जो दूसरा अपडेट है इसको आप ज़रूर ध्यान से देखें। आप चाहें तो इस नंबर को आप मोबाइल में भी सेव कर सकते हैं, क्योंकि आप लोगों को कभी भी काम आ सकता है। एमओआई कतर की तरफ से कहा गया है कि स्क्रीन पर नज़र आने वाले हॉटलाइन नंबर पर साइबर क्राइम के बारे में कंप्लेन कर सकते हैं। उसके अलावा Metrash2 के ज़रिए भी कंप्लेन कर सकते हैं। यहाँ पर जो आप लोगों को स्क्रीन पर एक लैंडलाइन नंबर नज़र आ रहा होगा, इसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को एक ईमेल भी नज़र आ रहा होगा, अपना कंप्लेन दर्ज करवा सकते हैं। आप चाहें तो दोनों नंबरों को अपने मोबाइल में सेव कर लें, ये कभी भी आप लोगों के साथ में काम आ सकता है। हो सकता है कि आप लोगों के साथ में कभी धोखाधड़ी का मामला हो, ऑनलाइन चीटिंग का मामला हो, ऑनलाइन फ्रॉड का मामला हो, तो आप इस केस में इन नंबरों पर फ़ोन करके अपना कंप्लेन रजिस्टर करवा सकते हैं। दोस्तों, कतर में लोग दूसरी कंपनी में चेंज करवा करके काम करने के लिए बहुत परेशान नज़र आते हैं। यहाँ पर एमओआई कतर की तरफ से कहा गया है कि दूसरी कंपनी में चेंज किए बिना भी एआरआ पेपर बनवा करके दूसरी कंपनी में आप फुल टाइम जॉब कर सकते हैं। आप लोगों को कंपनी चेंज नहीं करना पड़ेगा, आप जितना दिन तक चाहें उस कंपनी में काम कर सकते हैं। बस यह है कि आरा का पेपर जब भी एक्सपायर होगा इसको आप बढ़ा करके फिर से काम कर सकते हैं कंटिन्यू। एआरआ दो तरह का होता है, एक होता है एआरआ कुल्ली, जिसमें फुल टाइम जा कर के आप दूसरी कंपनी में जॉब कर सकते हैं। एक होता है एआरआ जुज़ई, जिसमें आप अपनी कंपनी में काम को ख़त्म करके दूसरी कंपनी में जॉब कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको अपनी कंपनी से बात करके पेपर बनवाना पड़ेगा। पेपर बनाने के बाद में ही आप ये काम कर सकते हैं, उससे पहले करेंगे तो आप लोगों को पकड़े जाने की सूरत में दिक्कत और प्रॉब्लम होगा। एयरपोर्ट पर कस्टम वालों ने 8 किलोग्राम नशा से रिलेटेड सामान को अपने कंट्रोल में ले लिया है। लोग वहां पर इस तरह के सामान को ले जाने के लिए एक से एक तरीका निकालते हैं, लेकिन वो अक्सर बेशतर पकड़े जाते हैं। इस सामान को एक पैसेंजर ने अपने कपड़े में छुपा करके ले जाने की कोशिश की, लेकिन ऑफिसर ने इसको पकड़ लिया। दूसरी तरफ कतर में पुलिस वालों ने एक आदमी को जो कि नशा वाला सामान बेचने और ख़रीदने का धंधा करते थे, उसको रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। उसकी एक्टिविटी से पहले ड्रोन के ज़रिए उस पर नज़र रखी गई और आखिरी लम्हा में उसको गिरफ्तार कर लिया गया।
उसके पास से नशा वाला सामान के साथ साथ बहुत ज़्यादा कैश भी बरामद हुआ है। दोस्तों, मैं जो भी अपडेट आप लोगों के साथ में शेयर करता हूं उसका स्क्रीनशॉट रेफरेंस के तौर पर आप लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करता हूं। कतर में जुलाई के महीने में जून के मुकाबले में लोगों की तादाद ज़्यादा हुई है। कतर में जून के महीने में लगभग साढ़े छब्बीस लाख मौजूद थे, जबकि जुलाई के महीने में ये तादाद साढ़े छब्बीस लाख से बढ़ कर के सत्ताईस लाख के आसपास हो गया। कतर ई गवर्नमेंट पोर्टल यानी कि हुकूमी की तरफ से कहा गया है कि अगर कतर में किसी वर्कर का आईडी गुम हो जाता है, टूट फूट जाता है, ख़राब हो जाता है या कहीं पर लॉस्ट हो जाता है तो इसको फिर से Metrash2 के ज़रिए हासिल कर सकते हैं, जिसका चार्ज 220 रियाल आता है। अगर किसी आदमी का आईडी कहीं पर गुम हो जाता है तो उसको पुलिस में ज़रूर रिपोर्ट करना चाहिए। रिपोर्ट करने का आप लोगों को दो फ़ायदा होगा। पहला फ़ायदा ये होगा कि अगर वो आईडी किसी तरह पुलिस तक पहुंच जाता है तो वो आईडी आप लोगों को फिर से मिल सकता है। और दूसरा फ़ायदा ये होगा कि अगर वो आईडी कहीं पर गुम हो जाता है तो सिस्टम में वो ब्लॉक कर दिया जाएगा। उस आईडी से कोई दूसरा आदमी कोई नाजायज़ फ़ायदा नहीं उठा सकता है, ऐसा करने पर वो पकड़ा जाएगा। लेकिन अगर आप इसके बारे में रिपोर्ट नहीं लिखवाते हैं पुलिस में तो अगर ये आईडी किसी को मिल जाता है तो वो इसको गलत यूज़ भी कर सकता है। तो दोस्तों, यही थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ ज़रूर पसंद आई होगी। कतर के बारे में रोज़ाना इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करके आगे ज़रूर शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।